आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे और आप सभी लोग इनके बारे में जानते होंगे। इन्हें आप लोगों ने बिग बॉस में देखा होगा और टिकटॉक स्टार भी रही हैं। और आपको बता दूं कि हरियाणा में 2019 में बीजेपी की तरफ से विधानसभा चुनाव भी लड़ चुकी थी। ये अभी क्यों चर्चा में है और काफी चर्चा में बनी हुई है? क्योंकि आपको मालूम होगा कि सोनाली फोगाट को 23 अगस्त की रात गोवा के एक होटल में एक तरह से पहले माना जा रहा था कि हार्ट अटैक से इनकी डेथ हुई है, लेकिन अब ऐसा कहा जा रहा है कि इनकी हत्या की गई है। और अब ये मामला आप देखेंगे सीबीआई को भी जा रहा है। और सीबीआई की बात करते हैं तो हम लोग देखते हैं सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात कर रहे हैं। और वैसे आप देख रहे हैं कि सीबीआई भी काफ़ी चर्चा में बना हुआ है। सीबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1963 में हुई थी। नई दिल्ली में आप लोगों को हेडक्वार्टर्स का देखने को मिलेगा, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और एक बार आप लोग गोवा को देख लीजिए। देखिए हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप देखेंगे तो दक्षिण भारत में जाएंगे तो आप लोगों को गोवा देखने को मिलेगा। कहाँ है ये? और आप सभी जानते हैं कि पणजी इसकी राजधानी है। क्या? पणजी इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे 30 मई 1987 में इसे राज्य बनाया गया था। यहाँ विधानसभा में 40 सीटें हैं, लोकसभा में 2 सीटें हैं, राज्यसभा में एक सीट आपको देखने को मिलेगी। और इसकी सीमा महाराष्ट्र से भी लगती है, कर्नाटक से भी लगती है। और लोग गोवा जाते हैं घूमने के लिए, आप सभी जानते होंगे। और इनका संबंध हरियाणा से रहा है। हरियाणा देख लीजिए, चंडीगढ़ इसकी राजधानी है, आप सभी जानते हैं। और आपको मालूम होगा कि हरियाणा को राज्य कब बनाया गया था? 1 नवंबर 1966 में। यहाँ आप देखेंगे विधानसभा में वर्तमान में 90 सीटें हैं, राज्यसभा में 5 सीटें हैं, लोकसभा में 10 सीटें हैं। और भारतीय जनता पार्टी की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि एक राजनीतिक दल है और 1980 में इस पार्टी की स्थापना हुई थी। सोनाली फोगाट की कुछ और पिक्चर आप लोग देख लीजिए, ये देखिए आप लोग। और आप देखेंगे इनकी एक बेटी भी है और इनके पति की डेथ पहले ही हो चुकी थी। अगर हम लोग सोनाली फोगाट के जन्म की बात करें तो आप देखेंगे 21 सितंबर उन्नीस को हिसार के एक छोटे से गांव भूटान में हुई हुआ था। भूटान एक गांव है, याद रखिए, एक देश नहीं है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि हमारा एक पड़ोसी देश भी है भूटान। देखिए भूटान देखने को मिलेगा। सिक्किम हो, पश्चिम बंगाल हो, असम हो, अरुणाचल प्रदेश हो, इन चार राज्यों की सीमा लगती है भूटान से। लेकिन ये भूटान देश नहीं, गांव है।
सोनाली के पिता किसान हैं और खेती बाड़ी करते हैं। परिवार में उनकी तीन बहनें और एक भाई भी है और सोनाली की एक बेटी भी है जिसका नाम यशोधरा फोगाट है। और साल 2016 में सोनाली फोगाट उस समय चर्चा में आ गई थी जब उनके पति संजय की फार्म हाउस में संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई थी। और उस वक्त आप देखेंगे सोनाली मुंबई में थी। उन्होंने नोएडा एक सेक्टर में एक स्थित इंस्टीट्यूट में से पढ़ाई की हुई है। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत हिसार दूरदर्शन में बतौर एंकर के रूप में की है, तो एंकरिंग भी की हुई है। एंकरिंग के दौरान वो बीजेपी की नेशनल वर्किंग कमेटी से जुड़ गई थी और इसके बाद उन्हें कई रोल ऑफर हुए और उन्होंने एंकरिंग छोड़ एक्टिंग की दुनिया में कदम रखा और उन्होंने रवि किशन, जिम्मी शेरगिल जैसे बेहतरीन कलाकारों के साथ काम भी किया हुआ है। उन्होंने आप देखेंगे टीवी पर प्रसारित अम्मा शो में नवाब शाह की पत्नी का किरदार भी निभाया है। वह बिग बॉस चौदह में भी नजर आई थी। उन्होंने बतौर वाइल्ड कार्ड एंट्री ली थी और रियलिटी शो में उन्होंने काफी सुर्खियां बटोरी। वह टिकटॉक स्टार भी थी और आप देखिए टिकटॉक अब तो हमारे देश में बैन हो चुका है। 2008 में सोनाली बीजेपी में शामिल हो जाती हैं और सोनाली ने हरियाणा विधानसभा चुनाव में हिसार जिले की आदमपुर विधानसभा सीट से चुनाव में उतरी थी, लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। और आपको मालूम होगा कि जब विधायकी की बात होती है ना, एमएलए बनने की बात होती है ना, तो इसके लिए कम से कम आपकी उम्र 25 साल होनी चाहिए और विधायक का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी होगी तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा और आप देखेंगे कि आप लोग वोट डाल, डालने भी जाते होंगे। सोनाली फोगाट में बीजेपी महिला मोर्चा की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी रही हैं और इनसे एक कुछ विवाद भी जुड़े रहे हैं। निर्वाचन क्षेत्र में अपनी रैली में सोनाली फोगाट ने लोगों के एक समूह से पूछा कि क्या वे भारत माता की जय नहीं बोलते और वे पाकिस्तान से थे, और यह बयान सोशल मीडिया पर काफी भारी विवाद भी हुआ था। और जून 2020 में आपने देखा होगा कि सोनाली फोगाट का एक वीडियो भी काफी वायरल हुआ था और इस वीडियो में सोनाली फोगाट एक कृषि अधिकारी को चप्पल से मारती हुई नजर आई थी और इसके बाद उनके ऊपर एफआईआर भी हुई थी और उनकी आलोचना भी की गई थी। और अब आप देखिए सीबीआई जांच चलेगी। अब दोनों राज्यों ने सहमति तो दे दी है और फाइनल जांच में क्या परिणाम आता है, क्या रिजल्ट आता है, उसके बाद ही आप देखिए कि हकीकत मालूम चलेगी कि आखिर इनके साथ हुआ क्या था। तो ये कहानी है सोनाली फोगाट की।